Welcome back to my channel. मैंने आज बनाई सूरत की फेमस डिश Undhiyu. आपके साथ रेसिपी शेयर कर रही तो आप भी ज़रूर बना के ट्राई करना। तो मैंने Undhiyu के साथ गर्मा गर्म पूरियाँ बनाई है और ये सर्दियों के दिनों में और मकर संक्रांति पे बनाई जाती है और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट डिश होती है। तो मैंने सबसे पहले क्या किया, कुकर को गैस पे रखा और कुकर में दो बड़े चम्मच भर के ऑयल डाला है और फिर मैंने डाल दिया अजवाइन और थोड़ा डाल दिया जीरा। एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ यहाँ पर बेकिंग सोडा और एक कटोरी भर डाल रही हूँ तूर दाने। तूर की जो दाल होती है उसके दाने, फलियाँ आती है उसमें से दाने निकाल के एक कटोरी भर मैंने दाने डाल दिए। और अभी डाल देती हूँ एक कटोरी पापड़ी, जो सूरती पापड़ी होती है इसके बिना Undhiyu नहीं बनता। तो जो पक्की थी उसके अंदर से दाने निकाल दिए, जो कच्ची थी उसको साबुती फलियाँ रखी है और अभी फ्राई कर देती हूँ। और एक कटोरी यहाँ पर मैं डाल देती हूँ मटर। मटर, सूरती पापड़ी और तूर दाल, ये तीनों एक एक कटोरी मैंने डाल दिया है और थोड़ी देर इस तरह से फ्राई कर देती हूँ। और गैस की आंच को मैंने बिल्कुल मीडियम रखा है। और अभी डाल रही हूँ बड़ी साइज़ में कटे हुए शकरकंद और बड़ी साइज़ में कटे हुए आलू और रतालू, ये तीनों की क्वांटिटी बराबर होगी। तो जो शकरकंद है उसको स्वीट पोटैटो भी बोलते हैं, ये पर्पल कलर के हैं जिसको कंद भी बोलते हैं और हम यहाँ पर रतालू भी बोलते हैं। तो यहाँ पर मैंने हरी मिर्ची का पेस्ट डाला है, तो लाल मिर्ची मैं नहीं डालूंगी, तो हरी मिर्ची की क्वांटिटी मैंने थोड़ी ज़्यादा ही रखी है। और लहसुन और अदरक का भी पेस्ट डाल दिया है। तो यहाँ पर मैं हल्दी पाउडर नहीं डालूंगी, तो जो कच्ची हल्दी होती है उसको मैंने ग्रेट करके डाल दिया है, तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और बैंगन डाल रही हूँ, इसको भी बड़ी साइज़ में कटा हुआ है। बैंगन की क्वांटिटी भी उतनी है जितनी आलू की थी। तो स्वाद के अनुसार मैंने यहाँ पर नमक डाल दिया है और बहुत सारे हरे धनिया डाल दिए। धनिया के डालने के बाद इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं अच्छे से मिक्स हो रहा है और बहुत ही अच्छा कलर आने लग गया है। तो इस पकने से भी पहले इसका कलर बहुत अच्छा आ गया है। और अभी डाल देती हूँ थोड़ा सा ऊपर से मैं पानी। तो पानी डालने के बाद इन सबको वापस अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो पानी यहाँ पर मैंने कितना डाला है, एक गिलास जितना पानी डाला है। और पानी डालने के बाद वापस अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। सब्जियों के ऊपर तक पानी आना चाहिए, बस इतना ही पानी डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। सब्जियों को बहुत अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। और अभी कुकर का ढक्कन लगा के दो से तीन सीटी लगाऊंगी। कुकर में सीटी लगे तब तक मेथी के मुठिया बना लेती हूँ। मेथी की मुठियों के बिना Undhiyu कंप्लीट नहीं होता और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो एक बर्तन में बारीक कट की हुई हरी मेथी और थोड़ा सा बारीक कट की हुआ हरा धनिया, स्वाद के अनुसार नमक डाल देती हूँ और एक छोटा चम्मच बेकिंग सोडा डाल देती हूँ। तो अभी डाल देती हूँ दही। तो दो चम्मच मैं यहाँ पर दही डाल रही हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने दो चम्मच दही डाल दिया है। और अभी डाल देती हूँ एक कटोरी बेसन। बेसन के डालने के बाद इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। और इस तरह से आप देख सकते हैं पानी की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि मेथी धोई हुई है तो उसमें पानी भी है और थोड़ा सा दही डाल दिया है। और इस तरह से एकदम मतलब टाइट जो डो बना लेना है, तो इसको एकदम गीला पकौड़ा जैसा नहीं करना है। अभी इसी डो में से लेके मुठिया बना लेती हूँ। तो इस तरह से हथेली और अंगुलियों की हेल्प से मुठिया बना लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं छोटी छोटी मुठिया बनानी है। तो इस तरह से सारी मुठिया बना के तैयार कर लेनी है। तो अभी आप देखिए कि मैंने इतनी सारी मुठिया बना ली है और अभी इन मुठियों को मैं ऑयल में फ्राई कर लेती हूँ और ये बहुत ही टेस्टी बनेगी और Undhiyu में बहुत ज़्यादा इसका टेस्ट आता है। तो यहाँ पर मैंने पैन में ऑयल डाल दिया है और ऑयल में मैं फ्राई कर देती हूँ। तो इस तरह से गैस की आंच को मीडियम रखते हुए धीमी आंच में इसको पकाना है, मतलब फ्राई करना है। तो आप देख सकते हैं अच्छा कलर आने तब तक इसको फ्राई कर दिया है और निकाल देती हूँ अलग बर्तन में।
तो अभी बाकी बची हुई भी निकाल देती हूँ। इन मुठियों को तो कोरा या फिर चाय के साथ या केचप के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। तो Undhiyu में डालेंगे, बाकी बचेंगे हम लोग चाय के साथ ही खाएंगे। तो इस तरह से सारे मुठियों को फ्राई करके तैयार कर लेना है। तभी आप देख सकते हैं सारे मुठिए तैयार हो चुके हैं। ये देख के अगर आपका Undhiyu खाने का मन हो रहा है तो एक बार ज़रूर ट्राई कर लेना, घर पे बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। और Undhiyu की रेसिपी अगर आपको अच्छी लग रही है तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। रेसिपी शूट करने में और वीडियो बनाने में मेहनत तो लगती है, अगर आपको अच्छे लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करो। तो यहाँ पर दो से तीन सीटी लग गई है और कुकर का ढक्कन खोल के देखती हूँ तो Undhiyu की जो सब्जियाँ हैं सारी अच्छे से पक चुकी है और कलर भी बहुत अच्छा लग रहा है और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और कुकर का ढक्कन बंद करके कुकर को साइड में रख देती हूँ और गैस पर कढ़ाई रख देती हूँ और एक बड़ा चम्मच भर के ऑयल डाल देती हूँ। तो Undhiyu में ऑयल ज़्यादा पड़ता है तभी टेस्टी बनता है। और ऑयल के थोड़ा गर्म हो जाने पर मैं जीरा डाल देती हूँ और अभी डाल रही हूँ एक कटोरी मटर को जो मैंने पीस के रखा था मिक्सर जार में डाल के, और एक कटोरी मटर दाना डाला था Undhiyu में और एक कटोरी मटर को मैंने पीस दिया है। और इस तरह से मटर को ऑयल में फ्राई करके अच्छे से पका लेती हूँ। तो इस तरह से मटर को पहले पका लेना है, कच्चा नहीं रहना चाहिए। मटर को अच्छे से पका लेना है और पकने के बाद जो Undhiyu तैयार करके रखा था वो डाल देती हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं जो Undhiyu की सब्जियाँ हैं सारी वो कढ़ाई के अंदर डाल देती हूँ। Undhiyu की सब्जियाँ कढ़ाई में डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। आपने ध्यान दिया होगा कि मैंने Undhiyu में लाल मिर्ची पाउडर, हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर नहीं डाला है। तो हल्दी, कच्ची हल्दी डाली है और हरी मिर्ची का मैंने पेस्ट डाला है और हरा धनिया मैंने खूब डाला है। हरा हरा Undhiyu तैयार है। और अभी डाल देती हूँ मेथी की मुठिया और बहुत सारा डाल देती हूँ हरा धनिया। और फिर हरा धनिया और मुठियों को अच्छे से Undhiyu के साथ मिक्स कर लेती हूँ। और मुठिया डालने के बाद गैस की आंच को बिल्कुल मीडियम रखना है और दो से तीन मिनट ही पकाना है। और अभी आप देख सकते हैं Undhiyu के साथ अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है और बहुत ही स्वादिष्ट बना है और बहुत ज़्यादा अच्छी खुशबू आ रही है।
खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है, कलर भी आपको दिखाई दे ही रहा होगा कितना अच्छा लग रहा है।
तो लीजिए स्वादिष्ट Undhiyu तैयार हो चुका है। और Undhiyu के साथ मैंने बनाई है गर्मा गर्म पूरी। पूरी के साथ ही Undhiyu को खाया जाता तभी Undhiyu बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो लीजिए हरा हरा Suratiundhiyu तैयार है गर्मा गर्म पूरियों के साथ। आप भी इसी तरह से बनाइए और सर्दियों के दिनों में Undhiyu के स्वाद का आनंद लीजिए। और Undhiyu की रेसिपी आपको अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मिलती हूँ अगली मज़ेदार रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।